दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Poll Talk, मैं हूं संतोष पांडे। assuddin owaisi, एक समय ऐसा आया कि लगातार वो चर्चा में बने रहे, बड़ी बड़ी बातें होने लगी, owaisi को राष्ट्रीय स्तर का नेता बनाया जाने लगा, तमाम सारी बातें हुई, लेकिन owaisi अब गर्दिश में दिखाई दे रहे हैं। 5 राज्यों की विधानसभा चुनाव में owaisi का खाता नहीं खुला है। उसमें कई राज्य ऐसे हैं जहां छोटे छोटे मुस्लिम नेता अपनी बड़ी आमद दर्ज करा रहे हैं, चाहे पश्चिम बंगाल हो, चाहे असम हो, चाहे केरल, चाहे तमिलनाडु, इन सभी राज्यों में अगर आप देखेंगे तो कई छोटे छोटे मुस्लिम नेता, कोई छोटी छोटी पार्टियां अपनी आमद दर्ज करा रही हैं, लेकिन owaisi वहां से नदारत हैं। तमिलनाडु में owaisi भले चुनाव न लड़े हों, केरल में भले न लड़े हों, असम में भले न लड़े हों, लेकिन owaisi पश्चिम बंगाल में पूरी मजबूती के साथ थे। लेकिन owaisi को 1% वोट भी नहीं मिला, साथ ही साथ सीटों का खाता नहीं खुला। और owaisi की बर्बादी की वजह जो बताई जा रही है उसको जरा समझिए। वहीं उत्तर प्रदेश के पंचायत चुनाव में जहां owaisi ने जौनपुर, आजमगढ़, बनारस, मऊ, गाजीपुर, बलिया, अकबरपुर, उन्होंने बलरामपुर तक अपना दौरा किया, लगातार दौरे करते रहे जब बंगाल का चुनाव हो रहा था। ऐसे में owaisi को फायदा कुछ भी नहीं हुआ, नुकसान ज्यादा हुआ है। owaisi का नाम ही नहीं लिया जा रहा है। नहीं तो आपने देखा होगा हैदराबाद में जब owaisi की पार्टी 44 सीटें जीत करके आती है नगर निगम के चुनाव में, तो बड़ी चर्चा होती है। माना जाता है कि बीजेपी के लिए फायदेमंद है। बिहार की चर्चा को खूब लिया जाता है, लेकिन हमने पहले बताया था कि विपक्ष को जब ये लग जाएगा कि owaisi भाजपा के लिए फायदेमंद है तो विपक्ष owaisi को घेर लेगा, और बंगाल में घेर लिया। owaisi को पूरी तरह से फ्लॉप किया गया। owaisi यूपी के पंचायत चुनाव में बड़ा दम भर रहे थे। उनके साथ में ओम प्रकाश राजभर, शिवपाल यादव, तमाम लोगों के साथ ये बात चल रही थी कि इनका गठबंधन बहुत मजबूत होगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी owaisi की संभावना देखी जा रही थी। लेकिन owaisi को कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है जिस पर हम चर्चा करें। आप जानना चाहेंगे कि owaisi की पार्टी कितनी सीटों पर चुनाव लड़ी यूपी में। 220 जिला पंचायत के सदस्य owaisi के लड़ रहे थे, जिसमें से 22 सीटों पर जीत मिली है। और ये 22 सीटों पर जिस पर जीत मिली है ये उनके प्रत्याशियों के दम पर मिला है, न ही कि owaisi के चेहरे पर मिला है। अगर चेहरा owaisi का चलता तो परिणाम बहुत दूसरा होता। समाजवादी पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ा है, बसपा को वही हालत है, कांग्रेस को नुकसान जरूर हुआ है, लेकिन owaisi की पार्टी को भी बहुत फायदा नहीं हो पाया है। और यही बात चर्चा में है, आखिर owaisi कहाँ है? जब 5 राज्यों के चुनाव की मतगणना हुई, जब रिजल्ट आया, owaisi की चर्चा कहीं नहीं हुई। और बंगाल में ममता की जीत के लिए owaisi बहुत बड़े फाइटर के रूप में देखे जा रहे हैं। वहीं अगर आप देखें तो इनकी एक पार्टी के साथ चुनाव लड़ने की जिनकी बात हो रही है उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में, ओम प्रकाश राजभर की भी स्थिति बहुत बेहतर नहीं मानी जा रही है। 265 सीटों में से 117 सीटें जीत करके आए हैं। ओम प्रकाश राजभर कहना है बहुत सारी सीटों पर उनके प्रत्याशियों को जीतने नहीं दिया गया। ये तमाम आरोप प्रत्यारोप चलते रहेंगे, लेकिन owaisi का जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में बर्बादी हुई है, कहीं न कहीं इसके लिए मोदी और योगी जिम्मेदार हैं। आपने देखा होगा owaisi ने बिहार में कई जगह पर ये बातें कही कि योगी की वजह से उत्तर प्रदेश में विकास नहीं हो रहा है और योगी इनकाउंटर करवा रहे हैं, तमाम सारी बातें हो रही हैं। लेकिन भाजपा की एक बी टीम के रूप में owaisi पर जिस तरीके से ठप्पा लगा, उसका नुकसान उन्हें उठाना पड़ रहा है। अब उनके ही लोग, उनके ही मतदाता उनसे दूर होने लगे हैं। लोगों को लगने लगा है कि दूसरी पार्टियों को बीजेपी के सामने जो आ रही हैं उन्हें रोकने में owaisi कारगर साबित हो रहे हैं, इसलिए owaisi को किनारे रखा जा रहा है। लेकिन भारतीय राजनीति में ये सब चलता रहता है और यही भारत के लोकतंत्र की खूबसूरती है। जिसे कभी हीरो बनाया जाता है वही जीरो बनने लगता है। तो owaisi की कहानी यही है जिसको बताना बहुत जरूरत था, बहुत जरूरी था, क्योंकि इसके बाद और 5 राज्यों में विधानसभा के चुनाव होंगे, वहां भी owaisi देखे जाएंगे। लेकिन owaisi की पार्टी, owaisi इस समय कमजोर साबित हो रहे हैं, उन्हें कहीं कोई फायदा नहीं हो रहा है और न ही उनकी कहीं चर्चा हो रही है। तो इसको क्या माना जाए? क्या owaisi का दिन लग चुका है? owaisi केवल हैदराबाद बिहार में ही सीमित है या owaisi बंगाल उत्तर प्रदेश में भी कुछ देखे जा सकते हैं? लेकिन बंगाल की सिचुएशन में owaisi फिट नहीं बैठे हैं, क्या उत्तर प्रदेश में बैठेंगे? यह देखने वाली बात 22 में समझ में आएगी। आप देख रहे हैं Poll Talk, लगातार अपडेट पानी चाहिए सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।